Dear students, welcome to Learning Management System of Saad, कामयाबी हमारे साथ। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो लेक्चर है MDCAT Chemistry का वो है हाइड्रोकार्बन्स। और हाइड्रोकार्बन्स में आज हमने अल्केन्स पढ़नी है। एक रिएक्शन पढ़ना है कंबशन और दूसरा free radical substitution. Combustion, combustion burning of organic compound है। इसमें जो हीट इवॉल्व होती है जब वन मोल कंपाउंड बर्न करते हैं, that is called heat of combustion. Combustion is an exothermic process. It means products are stable than reactants. इसका मतलब है जो प्रोडक्ट के बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्गर होंगे रिएक्टेंट के बॉन्ड से, क्योंकि बनने वाले बॉन्ड स्ट्रॉन्गर हैं तो इसका मतलब है जो प्रोडक्ट है वो लो एनर्जी पे होंगे, स्टेबल होंगे, एक्स्ट्रा एनर्जी रिएक्शन में से निकल जाएगी। और इसमें जो प्रोडक्ट बनते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। कार्बन डाइऑक्साइड में भी कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड पोलर है और वाटर में भी हाइड्रोजन ऑक्सीजन का बॉन्ड पोलर है। तो चूंकि यहाँ पर पोलर बॉन्ड बन रहे हैं मीथेन या किसी भी अल्केन जो कि नॉन पोलर है उसकी ऑक्सीडेशन से, उसकी कंबशन से, तो यही वजह है प्रोडक्ट बड़े स्टेबल हैं और रिएक्टेंट लेस स्टेबल या रिएक्टिव हैं। अब हम कंबशन से किसी भी कंपाउंड की स्टेबिलिटी का भी पता चला सकते हैं। जितनी किसी कंपाउंड में हीट ज्यादा इवॉल्व होगी उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही कम होगी। हीट ज्यादा इवॉल्व होने से मुराद है रिएक्टेंट्स हाई एनर्जी पे होंगे, रिएक्टेंट हाई एनर्जी पे होंगे तो वो अनस्टेबल होंगे। अगर हम स्ट्रेट चेन और ब्रांच्ड चेन अल्केन्स में से देखें तो जितनी ब्रांचिंग ज्यादा होती है स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होती है और हीट ऑफ कंबशन उतनी ही कम होती है। जैसा कि रिफॉर्मिंग में है, रिफॉर्मिंग में हम स्ट्रेट चेन को ब्रांच्ड चेन में बदलते ही इसलिए हैं कि उसकी रिएक्टिविटी को कम करें, क्योंकि जो स्ट्रेट चेन होते हैं उनकी रिएक्टिविटी ज्यादा होती है, हीट ऑफ कंबशन भी ज्यादा होती है और वो प्री इग्निशन स्टार्ट कर देते हैं। तो प्री इग्निशन को रोकने के लिए हम स्ट्रेट चेन को ब्रांच चेन में कन्वर्ट कर देते हैं। कंबशन जैसा कि देखें मीथेन की कंबशन है, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर बन गया, इसमें कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड ब्रेक हुआ है जो कि नॉन पोलर है, और ऑक्सीजन ऑक्सीजन का बॉन्ड पोलर हुआ है, जो ब्रेक हुआ है वो भी नॉन पोलर है। जबकि जो बॉन्ड बने हैं कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड ये भी पोलर है और हाइड्रोजन ऑक्सीजन का बॉन्ड भी पोलर है। तो चूंकि बनने वाले बॉन्ड ज्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, बनने वाले बॉन्ड जो है ज्यादा स्टेबल हैं, प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है, इसका मतलब है एक्स्ट्रा हीट निकल जाएगी। और वो कितने ज्यादा स्टेबल हैं, 890 किलो जूल पर मोल ज्यादा स्टेबिलिटी है इनकी।
अब कंबस्टन एक फ्री रेडिकल प्रोसेस है, इसमें फ्री रेडिकल्स बनते हैं और कंबस्टन को हम बॉम्ब कैलोरीमीटर में आप फर्स्ट ईयर चैप्टर सेवन में पढ़ रहे हैं निकालते हैं। कंबस्टन से ना सिर्फ हम स्टेबिलिटी निकाल सकते हैं बल्कि इसका एक और फायदा भी है, कंबस्टन से हम एम्पिरिकल फार्मूला भी निकाल सकते हैं, जैसा कि आपने फर्स्ट ईयर चैप्टर नंबर वन में पढ़ा हुआ है। कंबस्टन इंटरनल कंबस्टन इंजन में यूज होती है। यहाँ पर अल्केन्स की स्मूथ भरने के लिए हम स्ट्रेट चेन अल्केन्स को ब्रांच चेन अल्केन में कन्वर्ट करके यूज करते हैं ताकि उनकी प्री इग्निशन ना हो। नेक्स्ट हमारा रिएक्शन है हेलोजिनेशन। हेलोजिनेशन है इंट्रोडक्शन ऑफ हेलोजन। हम क्या करते हैं, हम अल्केन का जो है वो हाइड्रोजन निकाल के उसकी जगह पर हेलो ग्रुप लगा देते हैं, तो this is called halogenation. अब इसमें हेलोजिनेशन में हम या तो सनलाइट की मौजूदगी में यानी लाइट की मौजूदगी में रिएक्शन करवाते हैं या फिर आप इसको हाई टेम्परेचर पे रिएक्शन को करवाते हैं। अब क्लोरीन और ब्रोमीन का रिएक्शन मॉडरेट होता है, जबकि फ्लोरीन का रिएक्शन जो है बड़ा ही फास्ट, एक्सोथर्मिक और एक्सप्लोसिव होता है। आयोडीन का रिएक्शन स्लो रिवर्सिबल होता है, पुअर यील्ड होता है, क्योंकि इसमें बनता है एच आई, और जो एच आई है it is very strong reducing agent, ये रिएक्शन को फौरन रिवर्स डायरेक्शन में ले आता है। अगरचे क्लोरीन और ब्रोमीन भी एक्सोथर्मिक रिएक्शन शो करते हैं, लेकिन ये लेस एक्सोथर्मिक रिएक्शन शो करते हैं, ये इतना वायलेंट रिएक्शन नहीं होता है। लास्ट में है कि हम हेलोजिनेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। हम हेलोजिनेशन में या तो अल्केन्स एक्सेस यूज करेंगे या फिर हम हेलोजन एक्सेस यूज कर लेंगे। दोनों सूरतों में यानी जो आप फर्स्ट ईयर में पढ़ के आए हैं एक्सेस और लिमिटिंग रिएक्टेंट का कंसेप्ट, वो हम अप्लाई करके रिएक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम रिएक्शन को कंट्रोल नहीं करेंगे तो अल्केन में जितने हाइड्रोजन है वो सारे के सारे सब्सटीट्यूट हो जाएंगे और सारे के सारे यहाँ पर हमारे पास हेलोजन ग्रुप लग जाएंगे। तो कंट्रोल करने के लिए हमें किसी ना किसी को यहाँ पर लिमिटिंग भी रखना होगा और किसी दूसरे को एक्सेस रखना होगा। Chlorination of methane free radical की मौजूदगी में होती है और फ्री रेडिकल बड़ी रिएक्टिव स्पीशीज हैं, पैरामैग्नेटिक स्पीशीज हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाली स्पीशीज हैं, न्यूट्रल स्पीशीज हैं। ये जो रिएक्शन है तीन स्टेप में होता है। पहले स्टेप में फ्री रेडिकल बनते हैं। फ्री रेडिकल बनाने के लिए होमोलिटिक क्लीवेज होती है। यहाँ पर ये जो हमारे पास है क्लोरीन है, दोनों के दरमियान सिंगल बॉन्ड है। सिंगल बॉन्ड का मतलब दोनों के दरमियान एक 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 इलेक्ट्रॉन मौजूद है, यानी पेयर है। जब ये ब्रेकेज होती है तो एक इलेक्ट्रॉन एक क्लोरीन ले लेता है और दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरा क्लोरीन ले लेता है। रिजल्ट क्या निकलता है, एक क्लोरीन के पास इसके पास भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएगा और इसके पास भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। जिसके पास भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएगा वो फ्री रेडिकल बन जाएगा और फ्री रेडिकल अपना इलेक्ट्रॉन पेयर अप करने के लिए बहुत जल्दी रिएक्शन करता है, तो यही वजह है इनकी रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है।
नेक्स्ट स्टेप में क्या करता है, ये फ्री रेडिकल रिएक्शन को प्रोपागेट करता है और ये मिल जाता है यहाँ पर किसी भी अल्केन, जो भी अल्केन हमने यूज किया उसके हाइड्रोजन से, या फिर होमोलिटिक क्लीवेज होती है, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होता है, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो कार्बन के पास चले जाता है तो मिथाइल फ्री रेडिकल, और दूसरी तरफ हमारे पास HCl बन जाएगा। अब इसमें जो HCl है वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, जबकि मिथाइल फ्री रेडिकल है। अगर आप देखें तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल और फ्री रेडिकल मॉलिक्यूल मिले थे और हमारे पास न्यूट्रल और फ्री रेडिकल ही बने थे। हर स्टेप में, प्रोपागेशन के हर स्टेप में न्यूट्रल और फ्री रेडिकल मिलता है और न्यूट्रल और फ्री रेडिकल ही बनता है। जैसा कि देखें ये हमारे पास मिथाइल फ्री रेडिकल बना है, मिथाइल फ्री रेडिकल फिर न्यूट्रल से मिलेगा, जैसे हमारे पास क्लोरीन है तो ये बन जाएगा मिथाइल क्लोराइड, और यहाँ पर क्लोरीन का जो रेडिकल पहले स्टेप में यूटिलाइज हुआ था वो रीजनरेट हो जाएगा। अगर हम मीथेन में कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट चेक करें तो मीथेन में कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो माइनस फोर है, यहाँ पर कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस फोर है, लेकिन जो ही मिथाइल क्लोराइड बनता है तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू रह जाती है, यानी इसकी ऑक्सीडेशन हो जाती है। तो हम हेलोजिनेशन, हेलोजिनेशन को रेडॉक्स रिएक्शन भी कह सकते हैं। याद रखिएगा, जब भी कार्बन बॉन्ड बनाएगा किसी हेलोजन के साथ, या जब भी ये बॉन्ड बनाएगा किसी या ऑक्सीजन के साथ, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ऑक्सीजन के साथ बनाएगा या फिर नाइट्रोजन के साथ बनाएगा, तो इस रिएक्शन को हम कहते हैं ये ऑक्सीडेशन हो गई है। तो यहाँ पर ये ऑक्सीडेशन हो रही है क्योंकि क्लोरीन के साथ बॉन्ड बन रहा है, ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनेगा तब भी ऑक्सीडेशन, किसी भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ जब बॉन्ड बनता है तो ऑक्सीडेशन होती है, लेकिन जब कार्बन का बॉन्ड हाइड्रोजन से बनता है तो ये रिडक्शन होती है। तो यहाँ पर जो अल्केन्स हैं, चूंकि उनमें सारे कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, इसका मतलब है अल्केन जो है वो सबसे रिड्यूस्ड फॉर्म है, इससे ज्यादा रिडक्शन नहीं हो सकती। अल्केन्स जब भी रिएक्शन करती हैं तो अल्केन की ऑक्सीडेशन ही होती है हमेशा, अल्केन की ऑक्सीडेशन से ही डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में प्रोपागेशन होती जाएगी। अभी हमने एक इसका निकाला है हाइड्रोजन, नेक्स्ट फिर एक और हाइड्रोजन निकलेगा। ये देखें ये न्यूट्रल है, ये फ्री रेडिकल है, तो ये हमारे पास न्यूट्रल और फ्री रेडिकल बन गए। और इस तरह फिर नेक्स्ट फिर ये फ्री रेडिकल और न्यूट्रल मिलेंगे तो यहाँ दो क्लोरीन सब्सटीट्यूट हो गए। नेक्स्ट स्टेप में फिर हाइड्रोजन निकलेगा और नेक्स्ट क्लोरीन आ जाएगा, यानी एक स्टेप में हाइड्रोजन निकलेगा, अगले स्टेप में क्लोरीन आएगा, और इस तरह अल्केन में जितने भी यहाँ पर हाइड्रोजन लगे होंगे सारे सब्सटीट्यूट हो जाएंगे। अगर हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो ये ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर माइनस टू है, माइनस फोर से माइनस टू हो गई, और फिर माइनस टू से यहाँ पर जीरो हो गई। ऑक्सीडेशन बढ़ती जा रही है, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम बढ़ते जा रहे हैं। पहले कार्बन क्लोरीन का एक बांड था, अब दो हो गए। नेक्स्ट क्या होगा, यहाँ पर जाकर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू हो जाती है, यानी और बढ़ गई है, तो it means यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम और ज्यादा हो गए हैं और फाइनली ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर हो गई है। इससे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं हो सकती, नहीं बढ़ सकती। इसका मतलब है ये कंप्लीटली ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म है। तो हमने स्टार्ट किया है माइनस फोर से रिएक्शन को और हम पहुंच गए हैं प्लस फोर पर। माइनस फोर थी मीथेन में कार्बन की और सी सी एल फोर में प्लस फोर है, तो ये कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो गई है माइनस फोर से प्लस फोर तक। जब भी हेलोजन के साथ बांड बनेगा तो उसको हम ऑक्सीडेशन कहते हैं। तो ये हमारे पास ऑक्सीडेशन हो गई है कार्बन की। अब लास्ट स्टेप में क्या होगा, लास्ट स्टेप में ये जो हमारे पास टर्मिनेशन है, फ्री रेडिकल फ्री रेडिकल से मिल जाएगा। किसी भी स्टेप पे जब कोई फ्री रेडिकल बनता है तो वो कहीं भी रिएक्शन को टर्मिनेट कर सकता है, यानी यहाँ फ्री रेडिकल फ्री रेडिकल मिलेंगे, बांड बन गया। क्लोरीन क्लोरीन से मिलके भी बांड बना सकता है, मिथाइल मिथाइल से मिलके भी बना सकता है। जब फ्री रेडिकल खत्म हो जाएंगे तो ये रिएक्शन स्टॉप कर जाएगा। अब अगर इस रिएक्शन में आप एक्सेस क्लोरीन ऐड करेंगे तो वो प्रोडक्ट बनेगा जिसमें ज्यादा क्लोरीन होंगे, जैसे C C L four major product होगा। लेकिन अगर आप एक्सेस मीथेन यूज करेंगे तो फिर मिथाइल क्लोराइड जो है वो मेजर प्रोडक्ट होगा। इस तरह जो हमारे पास ये हेलोजिनेशन रिएक्शन है इसको हम कंट्रोल भी कर सकते हैं। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का lecture. Thank you very much.